Hello everyone, welcome to family Guru. तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस खास प्रोग्राम की। सर्दियों का मौसम आ चुका है, ऐसे में आप कौन से फल और सब्जियां अपनी डाइट में शामिल करें जिससे आप एनर्जी से भरपूर रहे। आज हम आपको बताएंगे कि वो कौन सा हेल्दी ब्रेकफास्ट है जो आपके एनर्जी देने के साथ आपको फिट भी बनाएगा। लेकिन ब्रेकफास्ट में कुछ ऐसे फूड्स बिल्कुल भी ना लें जो आपकी हेल्थ खराब कर दे। तो साथ साथ आपको दोस्तों बता देती हूँ, डायबिटीज, हाई कोलेस्ट्रॉल, मोटापे का शिकार बना सकते हैं। ऐसे फूड्स का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। जी हाँ, आज का ये खास एपिसोड आप लोगों के लिए है जो ब्रेकफास्ट को लेकर उलझन में रहते हैं कि क्या खाया जाए और क्या नहीं। आपकी इसी उलझन का समाधान मैं आज लेकर आई हूँ। फलों और सब्जियों का जूस हेल्दी होता है, लेकिन ब्रेकफास्ट में पैकेट बंद जूस का इस्तेमाल ना करें क्योंकि इसमें केमिकल, फलों, सब्जियों का फ्लेवर डाला जाता है जिसके साथ आर्टिफिशियल शुगर की काफ़ी मात्रा होती है। पैकेट बंद जूस का सेवन आपको डायबिटीज़ का शिकार बना सकता है। इसके साथ कच्चे फल और सब्जियों का सलाद ज़रूर खाएं, जैसे गाजर, मूली, खीरा, टमाटर, ब्रोकली, स्ट्रॉबेरी, सेब, केला, अनार। इसके साथ सूखे मेवे और फल भी खा सकते हैं जो आपके दिमाग को मजबूत बनाते हैं। तो दोस्तों आपको साथ साथ एक खास बात बता देती हूँ, सब्जियों में फाइबर होता है जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा है। प्रोटीन से भरपूर अंडा, सोयाबीन, दालें, दूध, मक्खन का इस्तेमाल जरूर करें क्योंकि यह आपके शरीर को भरपूर एनर्जी देंगे। लेकिन स्वाद के लिए हेल्थ से कोई समझौता ना करें। अपनी डाइट में बिल्कुल भी डीप फ्राई खाने का इस्तेमाल ना करें, इससे आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ सकता है। इसके अलावा आप डायबिटीज और दिल की बीमारी के शिकार हो सकते हैं। इसलिए जब भी पूरी पकोड़े, यानी कि जब भी आप पूरी पकोड़े कचौड़ी देखकर दिल ललचाने लगे तो उसी समय उन्हें ना खाने का मना कर दें, यानी कि बिल्कुल मन ना बनाएं। पैकेट के अंदर मिलने वाले कॉर्नफ्लेक्स ब्रेकफास्ट के लिए हेल्दी फूड नहीं है क्योंकि इनमें शुगर, नमक की मात्रा हाई हो सकती है। वहीं कॉर्नफ्लेक्स में फाइबर का ना होना इन्हें अनहेल्दी ब्रेकफास्ट की कैटेगरी में डालता है। दोस्तों आगे भी हम बहुत से एनर्जी से भरपूर फूड्स के बारे में बताते रहेंगे। बस आपको क्या करना है, बने रहना है इंडिया न्यूज़ पर। Take care and bye bye.